कि मानव जो है मानव धर्म पर आ जाए। मानव का जो धर्म है अच्छे कर्म करना और अच्छे समाज का निर्माण करना और अच्छे समाज में रहना, उसी कार्य में इनके आदेश पर हम सब लोग लगे हुए हैं और एक मानव समाज को नशा मुक्त तथा शुद्ध शाकाहारी समाज हम लोग निर्मित करने में बाबा जी के आदेश पर हम लोग सब गांव-गांव में शाकाहार का प्रचार करते हैं और इसी काम पर पूरी टीम हमारे पूरे भारत देश में शाकाहार के प्रचार में जय गुरुदेव संस्था की तरफ से सभी लोग कार्य कर रहे हैं।
जैसे बहुत से लोग आज के आदी हो गए हैं मांसाहारी साहब, तो ये मांसाहारी क्यों नहीं खाना चाहिए? इससे क्या कुछ है?
मांसाहारी इसलिए नहीं खाना चाहिए, खाएँगे तो जानवरों का रोग इंसानों में लग जाएगा।
जी। जी, जी।
जब बीमार पड़ेंगे, डॉक्टरों के पास जाएँगे, इलाज करेगा इंसानों का, तो उस रोग ठीक नहीं होगा उसका।
जी, जी।
ठीक नहीं होगा तो वो क्या है कि बीमारी लग गई जानवरों की तो उसको आराम नहीं मिलेगा। इसलिए शाकाहारी मतलब लोग बाग बने ताकि स्वस्थ रहें लोग बाग।
तो इससे ये सीख मिलती है कि हमें मांसाहारी छोड़ना चाहिए और हमें शाकाहारी अपनाना चाहिए, क्योंकि जो हमें प्राकृतिक ने खाना दिया है हमें उस चीज़ को अपनाना चाहिए कि
हम उदाहरण दे के आपको समझाते हैं, जैसे रावण जो थे वो काफ़ी विद्वान थे, है ना।
जी। बहुत बढ़िया।
पृथ्वी पर उनको काफ़ी विद्वान थे वो और उनको कई वेदों का ज्ञान था, लेकिन उनके केवल तीन कर्मों के कारण उनको इंसानों ने राक्षस कहा कि वो मांस खाते थे और शराब पीते थे और पराई नारी को गलत नज़र देखते थे।
बहुत।
तो यदि रावण जैसे विद्वान का तीन बुराई होने के कारण उनको यदि हम राक्षस कह सकते हैं और राक्षसों का विनाश अंत में होता है, तो क्या इस मानव समाज में यदि वो बुराई हम हमारे अंदर है, आपके अंदर है, किसी के अंदर है, तो निश्चित रूप से वो भी एक राक्षस की श्रेणी में आता है और उसका भी एक ना एक दिन अंत हो जाएगा। इसलिए हम सब लोग समझा रहे हैं कि इन तीन बुराइयों से आप लोग दूर हो जाएं और शाकाहारी नशा मुक्त एक अच्छे समाज का निर्माण हो।
तो दोस्तों हमारे साथ जुड़े थे, क्या नाम था भाई साहब आपका?
अखंड प्रताप सिंह।
अखंड प्रताप जी ने बहुत अच्छा मैसेज दिया हमारे मानव समाज को कि हमें नशा मुक्त होना चाहिए और हमें शराब का सेवन नहीं करना चाहिए, मांस मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए। और सबसे बड़ी बात इन्होंने कहा कि हमें अपने ही समाज, अपने देश के मान सम्मान को बढ़ाने के लिए हमें नारियों का सम्मान करना चाहिए।
जी बिल्कुल।
तो दोस्तों हम आशा करेंगे कि यह वीडियो आप लोगों को पसंद आएगा और ये संदेश जो चले हैं हमारे भाई साहब लोग जय गुरुदेव जी के आश्रय पर, तो हम आशा करते हैं कि आप भी इनकी राय को समझेंगे और इनसे कुछ प्रेरणा सीख लेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।